हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और आज है संडे और संडे के दिन हम इंजॉय कर रहे हैं अपना एक स्पेशल सा नाश्ता बना के। तो ब्रेड पकौड़े बना रही हूँ मैं आज। तो स्पेशल डिमांड होती है कि ब्रेड पकौड़े या कुछ भी मतलब संडे के दिन बनाया जाए, तो उसी की सब तैयारी करने के लिए मैं किचन में आ चुकी हूँ। तो सबसे पहले हम इसको जो ब्रेड पकौड़े बनाने हैं उसके लिए हम एक घोल बना लेंगे। तो इसके लिए लिया है मैंने बेसन और बेसन में डाल दिया मैंने थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाला है। थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर। तो याद रखिए बेकिंग पाउडर डालना है, बेकिंग सोडे का हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। और उसके बाद हम पानी डालकर इसका एक मिक्सचर बना लेंगे। और थोड़ा थिक बैटर ही हमें इसे रखना है क्योंकि ब्रेड के पकौड़े के ऊपर जो है बैटर थोड़ा थिक ही रखा जाता है। अब पहले मैं इसको थोड़ा सा गाढ़ा है अभी तभी फेंटूंगी ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। और जब इसके सारे लम्स ख़त्म हो गए तो उसके बाद मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। तो जितनी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए उतना हम इसको रख लेंगे और अच्छी तरीके से इसको फेंट लेंगे ताकि ये हल्का फ्लफी सा बन जाए। और बेकिंग पाउडर डालने का रीज़न है कि बेकिंग पाउडर जो है जब हम कोई भी चीज़ गर्म करते हैं या तलते हैं या जो भी कुछ करते हैं तो उसके बाद वो उसको फुलाने का काम करता है, तो इसलिए इसमें हमने बेकिंग पाउडर ऐड किया है। और अब अब हमें बनानी है इसके लिए आलू की स्टफिंग। तो इसके लिए मैं स्पेशल मसाला बना रही हूँ, तो इसको आप ज़रूर बनाइएगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये मसाला बनकर हमारा तैयार होगा। तो मैंने ले लिया है साबुत धनिया और सौंफ, इसको हम पहले दरदरा सा कूट लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक। और अदरक को मैंने छील लिया है पहले ही और उसको अब हम इसमें कट करके डाल देंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पीस सकते हो, बट मैं ये खरल में कर ले रही हूँ, फटाफट से हो जाता है इसमें और बहुत अच्छा दरदरा सा कूट जाता है। तो जो हमने अदरक और हरी मिर्च डाली है उसको भी हम अच्छे तरीके से इसके इसमें कूट लेंगे और एक अच्छा सा हमारा बहुत ही खुशबूदार मसाला बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए मसाला जो है हमारा पिस गया है, इस तरीके का हमें इसको रखना है। तो चलिए बाकी की तैयारी आगे कर लेते हैं। पैन चढ़ा देते हैं गैस पर और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ऑयल थोड़ा सा और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा जीरा। जीरा क्रैकल होने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी राई और राई को भी क्रैकल होने देंगे। और उसके बाद जो हमने मसाला कूटा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको इन सारी चीज़ों के साथ अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। और उसके बाद फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़े से मसाले, धनिया पाउडर, थोड़ी सी मिर्च और अमचूर पाउडर।
थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक। मिर्च वगैरह की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि इसमें हरी मिर्च भी डाली है मैंने, लाल मिर्च भी डाली है तो अच्छा चटपटा सा मसाला हमारा बन करके तैयार होगा। हमारे यहाँ थोड़ा स्पाइसी खाया जाता है तो इसलिए मैं थोड़ा मसाला थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ। और उसके बाद हमने आलू उबाल के रख लिए थे पहले ही, वो इसमें मैं मैश करके डाल दूँगी। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं डालने हैं, जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएँगे उसके साथ ही हम इसे मैश करते जाएँगे, तो ताकि आलू भी अच्छे से भुन जाएँगे और वो उसके साथ ही मैश भी हो जाएँगे। तो बस सारे आलू मैंने इसमें फोड़ करके डाल दिए हैं और उसके बाद पलटे की हेल्प से हम इसको मैश करते जाएँगे और साथ में इसको भून भी लेंगे। मसाला अगर हम कच्चा भरते हैं या आलू में ही मसाला भर के बनाते हैं ना, तो उन पकौड़ों में इतना स्वाद नहीं आता, लेकिन इस तरीके से अगर हम पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल बाज़ार जैसे और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। अब साइड में मेरी बेटी आ गई है क्योंकि आज इसकी छुट्टी है, तो कहने लगी चलो मैं भी आपकी हेल्प करा देती हूँ। मैंने कहा आजा। अब मैंने आलू की स्टफिंग में थोड़ा सा धनिया भी डाल दिया है फ्रेश काट के। और उधर मेरी बेटी क्या कर रही है, सबसे इम्पोर्टेंट काम जो कि मैं मेरे ब्रेड पकौड़े की स्पेशलिटी है वो ये है कि जो बिल्कुल फ्रेश ब्रेड होती है ना, उसको मैं पहले थोड़ा सा तवे पर सेक लेती हूँ ताकि उसका मॉइस्चर जो है ना वो थोड़ा सा कम हो जाए, क्योंकि बिल्कुल फ्रेश ब्रेड जो होती है वो पकौड़े बनाने में फिर दिक्कत करती है। कई बारी जैसे हम बेसन में इसको डिप करते हैं तो वो टूट भी जाती है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा उसको पहले सेक लेती हूँ। कलर चेंज नहीं करना, अब हल्का सा हमें हल्की आंच पर उसका मॉइस्चर ही कम करना है, तो इसलिए वो उसे साइड में सेक रही है। और इधर मेरी स्टफिंग जो है वो तैयार हो गई है और उसे मैंने निकाल लिया है एक बाउल में। अब हम तैयारी कर लेते हैं पकौड़े बनाने की। तो मैं इसे सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप जिस भी ऑयल में बनाना चाहें उसमें बना सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और ये देखिए ब्रेड भी ये मेरी बेटी तैयार कर दी है इसने। और जब ये ब्रेड थोड़ी सी ठंडी हो गई है तो उसके बाद मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ हरी चटनी। और हरी चटनी की रेसिपी मैंने आपसे बहुत बार शेयर करी हुई है, तो आप मेरे किसी भी उसमें जाकर आप देख सकते हो। तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी तो चटनी कैसे बनानी है। तो आप इसमें चटनी या टमाटो सॉस आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी लगाना चाहें वो आप लगा सकते हैं। अब इसके बाद हम इसके ऊपर लगा देंगे जो हमने स्टफिंग तैयार करके रखी थी। और बहुत ही ज़्यादा ना ये स्टफिंग इतनी टेस्टी बनी थी कि इसको ऐसे ही रूखी खा लें, तो बस वो मैं इसके ऊपर अच्छे तरीके से लगा दूँगी। तो चारों तरफ हमें फैलाकर इसे अच्छे से लगा देना है और दूसरी साइड की ब्रेड को हम इसके ऊपर कवर कर देंगे और उसके बाद हम अपने अकॉर्डिंगली शेप कट कर लेंगे। तो मैं ट्रायंगल शेप में ही बना रही हूँ। तो उसके बाद इस तरीके से हम इसको चक्कू से काट लेंगे।
तो जैसी मार्केट में मिलती है, इसी शेप में मिलती है तो मैं इसी तरीके से इसको कट लगा के काट लूँगी और जो हमने बैटर तैयार करके रखा था, थोड़ा सा सेट होने के लिए रख दिया था तो उसमें हम इसको डिप कर लेंगे। ब्रेड को दबा लिया है हमने अच्छे तरीके से और उसके बाद हम इसमें इस तरीके से डिप करेंगे। चारों तरफ़ से हमें बेसन से अच्छे से इसको कोट करना है और बेसन आप देख सकते हो कि थोड़ा हमने थिक ही रखा हुआ है ताकि वो ब्रेड के ऊपर अच्छे तरीके से लग जाए। पतला बेसन होगा तो फिर वो उसके ऊपर ज़्यादा अच्छे से नहीं लगेगा। तो थोड़ा सा थिक बैटर ही हमें इसे रखना है। और बस इसके बाद हम इसमें दूसरी ब्रेड भी इसी तरीके से डिप करेंगे। चारों तरफ़ से पहले कॉर्नर्स को कर लेंगे और उसके बाद बीच में से। और ये देखिए आराम से चारों तरफ़ से हमने इसे बेसन से कोट कर लिया है। और तेल हमारा गर्म हो चुका था तो उसके बाद मैंने थोड़ा सा गैस को बंद कर दिया था ताकि इतना गर्म ना रहे, नहीं तो बहुत तेज़ ऑयल में डालने से एकदम से पकौड़े जो हैं वो जल जाते हैं, अंदर तक अच्छे से सिकते नहीं हैं। तो हमें मीडियम लो फ्लेम पर ही इसे सेकना है। और ये देखिए अलट पलट के चारों तरफ़ से हम इसको अच्छे तरीके से सेक लेंगे, थोड़ा सा करारा भी हो जाए। और ये देखिए एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा कलर आ गया है हमारे पकौड़ों पे। अब हम इसे निकाल लेंगे कढ़ाई में से। ये देखिए कितने अच्छे से ये सिक्के तैयार हुआ है। ब्रेड पकौड़े वैसे तो बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन सबके बनाने का तरीका अलग होता है, तो इसीलिए ये रेसिपी आज मैंने अपने तरीके से जैसे मैं बनाती हूँ वो आपके साथ शेयर करी है। अब मैं दिखाती हूँ आपको कट करके। ये देखिए कितने बढ़िया अंदर से भी लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं क्योंकि इसकी स्टफिंग ही ये जो है ना बहुत ज़्यादा इसको टेस्टी बनाती है। और ये लीजिए हम माँ बेटी भी आ गए हैं अपना नाश्ता करने के लिए। तो आप भी एक बार ज़रूर इसे बना कर देखिएगा और अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ इसको एंजॉय कीजिएगा। अगर अच्छी लगे, पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स, फैमिली सबके साथ इसे शेयर भी कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो हम एंजॉय करते हैं अपने वीकेंड को। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.